Hello guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? And welcome back to another makeup video. आज मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही इजी makeup लुक जो आप एज वेडिंग गेस्ट ट्राई कर सकते हैं, किसी फेस्टिवल्स पे ट्राई कर सकते हैं, लाइक Teej आने वाली है उसमें या Rakshabandhan में भी, एंड uh, किसी पार्टी फंक्शन में आप जा रहे हो तो भी कर सकते हो ट्राई। एंड बहुत सारे फेस्टिवल्स आने वाले हैं अभी, तो एकदम easy minimum makeup look share कर रही हूँ जो कि बहुत वर्सेटाइल है। एंड आप देख सकते हैं मैंने ग्रीन पिस्ता ग्रीन कलर का ड्रेस पहना हुआ है, तो आप इसको Teej में भी ट्राई कर सकते हैं। So let's start today's video. And आपको वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कर देना और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने सिर्फ अंडर आई पे कंसीलर लगाया है एंड आज मैं बहुत ही मिनिमम makeup लुक शेयर करने वाली हूँ, तो प्रोडक्ट्स भी बहुत मिनिमम यूज़ करूँगी एंड अफोर्डेबल प्रोडक्ट्स ही यूज़ करती हूँ मैं अपने makeup वीडियोस में, अगर आप देखते हो तो। तो बस मैंने कंसील कर लिया अंडर आई एरिया पे एंड माउथ के अराउंड थोड़ा सा, क्योंकि वहाँ पे थोड़े से पिगमेंटेशन है मेरे को एंड बहुत ज़्यादा डार्क स्पॉट का इशू नहीं है मेरे को, तो सिर्फ मैंने अंडर आई एरिया कंसील कर लिया अच्छी तरह से डैप डैप करके। एंड ये मैं ग्लासेस पहनती हूँ ना, तो उसके मार्क को रखें, तो उसे मैंने थोड़ा सा कंसील करने की कोशिश की है, बट ठीक है इतनी अच्छी तरह से कंसील नहीं हुआ है, बट मेरे लिए ये बेस एकदम परफेक्ट है। ये मेरा personal go to makeup look है। मैं पार्टीज़ पे भी इतना मिनिमम makeup करके जाती हूँ। एंड अभी बहुत ज़्यादा गर्मी का मौसम तो नहीं है, बट मैं लाइट पाउडर से सेट भी करूँगी उसको, तो मैंने कॉम्पैक्ट पाउडर लिया है एंड हल्के हाथों से एकदम हल्का पाउडर करूँगी, बहुत ज़्यादा नहीं लगा रही मैं। एंड बस ये एकदम सिंपल सा बेस रेडी हो गया है। मैं वैसे भी एकदम फ्लॉलेस makeup जो रहता है वो करना प्रीफर नहीं करती, एकदम नेचुरल लुक वाला makeup करना पसंद है मेरे को, तो बस मैं वही शेयर भी करती हूँ। एंड जैसे कि मैंने बताया, मैंने आ, अपना जो पर्सनल मैं कहीं पार्टीज़ पे जाती हूँ तो रेडी होती हूँ ना, उसी टाइप का शेयर कर रही हूँ मैं। तो बस उसी स्टेप्स को फॉलो करते हुए मैं आईब्रो को थोड़ा सा डार्क ब्राउन कलर की आईब्रो पेंसिल लेके उसे फिलअप कर ले रही हूँ एंड एकदम नेचुरली फिलअप करूँगी मैं, बिल्कुल भी ओवरडू नहीं करूँगी कुछ भी चीज़ को। एंड आज मैं शेयर करने की कोशिश कर रही हूँ makeup with in 5 minutes. तो अगर आपको पार्टीज़ पे जाना है एंड बहुत सारे स्टेप्स फॉलो नहीं करने हैं makeup के, तो आप सिंपल जो बेसिक स्टेप्स रहते हैं उनको फॉलो करके भी बहुत अच्छा makeup लुक क्रिएट कर सकते हो एंड क्विक भी कर सकते हो, रेडी लाइक फटक से रेडी हो सकते हो।
तो मैं आज आई शेडो बहुत लाइक हैवी I look नहीं करने वाली हूँ। तो मैंने सिंपल सा लाइट ब्राउन कलर को पिक किया एंड अपने पूरे आईलिड पे एक बड़े ब्रश से स्प्रेड कर रही हूँ मैं, जैसे कि आप देख सकते हो। बहुत ज़्यादा प्रिसाइजली नहीं लग रहा है, बट अगर आपको क्विक makeup करना है तो आप कोई भी सिंगल आई शेडो को लेके अपने आईलिड पे लगा सकते हो थ्रू आउट the eyelid. तो उससे आपका आई शेडो का लुक कंप्लीट हो जाएगा, लाइक ब्लैंक नहीं लगेगी आपकी आईज़ एंड क्विक makeup हो जाएगा। तो ये एक हैक है जो मैं फॉलो करती हूँ। एंड उसके बाद मैंने ब्लश, ब्रोंज़र एंड हाइलाइटर तीनों चीज़ों को एक ही स्टेप में कंप्लीट करने के लिए एक पिंकिश टोन का हाइलाइटर पिक किया है एंड उसे अपने हायर पॉइंट्स पे लगा रही हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं चिक बोन्स पे and bridge of the nose and forehead के सेंटर पे एंड चिन पे भी थोड़ा सा, तो जिससे वो हाइलाइटर का काम भी हो जाएगा। लाइक आपको makeup के स्टेप्स बचाने हैं एंड एक ही स्टेप में काम करना है क्विक, जैसे कि मैंने शुरू में ही बता दिया। तो आप ये हैक को फॉलो कर सकते हैं, इस ट्रिक को फॉलो कर सकते हैं। ये अच्छा वर्क भी करता है एंड टाइम बहुत ज़्यादा बचाता है। एंड मैं एक थिन आईलाइनर लगा ले रही हूँ, नॉर्मल आईलाइनर, बहुत ज़्यादा बड़ा विंग आईलाइनर नहीं लगाया था मैंने, नॉर्मल आईलाइनर लगा रही हूँ। तो अगर आपको छोटे पार्टीज़ पे जाना है, लाइक छोटी मोटी गैदरिंग है एंड फेस्टिवल्स पे आप घर पे भी अगर रेडी हो रहे हैं तो इस टाइप से रेडी हो सकते हैं, तो क्विक हो जाएगा एंड बहुत ही ज़्यादा बिगनर फ्रेंडली है, तो इस चीज़ को आप ट्राई कर सकते हैं। एंड मैं हमेशा मस्कारा लगाना भूल जाती हूँ, तो आज मैंने काजल से पहले मस्कारा लगा लिया है। एंड आप चाहे तो फॉल्सीज भी लगा सकते हैं, बट बिगनर फ्रेंडली मैं शेयर कर रही हूँ क्योंकि मैं खुद भी एक बिगनर हूँ makeup में, तो मैं बस लाइक बेसिक makeup के जो ट्रिक्स रहते हैं वही शेयर करती हूँ। तो इसलिए मैं पहले मस्कारा लगा ले रही हूँ एंड उसके बाद आ, हल्का सा काजल लगाऊंगी। आज जैसे कि मैंने बताया बहुत ज़्यादा हैवी I look नहीं करने वाली हूँ, बहुत ही ज़्यादा सटल रखने वाली हूँ। एंड ये एकदम वर्सेटाइल makeup लुक है, आप इसको किसी भी कलर के ड्रेस के साथ कैरी कर सकते हैं एंड किसी भी फंक्शन में यूज़ कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं। लाइक अगर आपको पार्टीज़ पे जाना है तो आप थोड़े बहुत इसमें ग्लैमर ऐड करने के लिए शिमर डाल सकते हो, फॉल्स लैशेस यूज़ कर सकते हो एंड बोल्ड काजल वगैरह या uh, बड़े से विंग आईलाइनर लगा सकते हो। बट अगर आप डे टाइम के लिए एंड छोटे फंक्शंस के लिए जैसे कि मैंने बताया उसके लिए रेडी हो रहे हैं और makeup को थोड़ा सटल रखना चाहते हो तो आप एग्जैक्टली इन स्टेप्स को फॉलो करके सिंपल सा makeup लुक अचीव कर सकते हो। एंड जैसे कि आपने देखा मैंने लोअर लैश लाइन पे हल्का सा काजल लगाया है, बहुत ज़्यादा डार्क काजल नहीं लगाया है। एंड उसके बाद ब्राउन कलर का आई शेडो लेके उसे थोड़ा सा स्मज आउट कर रही हूँ ताकि वो बहुत ही ब्लेंडेड लुक आए उसका, एक लाइक काजल की लाइन नज़र नहीं आए आपको, स्मज आउट लुक आए। एंड बस ये हो गया सिंपल सा आई makeup. आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रल टाइप का लग रहा है। एंड अभी बारी आती है लिपस्टिक की, तो एक बोल्ड कलर की आप लिपस्टिक लगा लोगे तो उसी से आपका लुक कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि आप देख सकते हो अभी लुक बहुत ही ज़्यादा सिंपल लग रहा है, सटल लग रहा है। तो मैंने पिंक ब्राइट कलर की लिपस्टिक ट्राई करी है। देखिए मेरे ड्रेस के साथ ये थोड़ा बहुत मैच भी हो रहा था, क्योंकि इसमें पिंक थ्रेड से थोड़े बहुत वर्क थे। एंड बस ये लुक कंप्लीट हो रहा है यहाँ पे। एंड मैंने एथनिक ड्रेस पहनी है तो सोचा बिंदी भी लगा लेते हैं, तो मैंने ये गोल्डन पर्ल बिंदी यूज़ की है, ये मैंने लोकल मार्केट से ही लिया था। बस ये हो गया है फेस्टिव रेडी लुक। एंड थोड़ा सा हेयर को मैंने कॉम भी नहीं कर रखा है, जैसे आप देख सकते हैं। मैं सुबह से कॉम नहीं कर रखी थी अपने बालों को, एंड अभी खोला है तो बस सोचा कि एक छोटी सी हेयर स्टाइल भी बना लेते हैं जिससे लुक कंप्लीट हो जाए। तो मुझे पर्सनली पफ बनाना पसंद है, तो बस मैं एक छोटा सा पफ बना के क्लिप लगा लूँगी, तो बस सिंपल सी हेयर स्टाइल भी हो जाएगी। एंड आप चाहो तो इसे बहुत ही हैवी इयररिंग्स के साथ एक्सेसराइज़ कर सकते हो, या फिर किसी हैवी हेयर एक्सेसरीज से एक्सेसराइज़ कर सकते हो, जिससे आपका लुक ग्लैम अप हो जाएगा, एकदम पार्टी रेडी हो जाएगा। सो ये बन गई है छोटी सी सिंपल सी hair style. And TikTok clip से मैं इसे सिक्योर कर रही हूँ। और uh, आप ये makeup look and hair style and outfit idea जो है इस सबको Rakhi पे ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि घर पे छोटे मोटे फंक्शंस पे आप फेस्टिवल्स पे ट्राई कर सकते हो, बहुत ही अच्छा लगेगा। एंड स्पेशली एथनिक कपड़े के साथ एंड ग्रीन कपड़े के साथ तो आप ट्राई कर ही सकते हो। तो ये यहाँ पे हो रहा है ये वीडियो फिनिश। आपको कैसा लगा मुझे बताना, एंड अच्छा लगा तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर लेना। Bye bye.